नमस्कार, आप देख रहे हैं N1Live, मैं हूं नेहा शुक्ला। आज़ादी क्या है? खुली हवा में सांस लेना, बिना रोक टोक के अपने अधिकारों को जीना। लेकिन गुजरते वक्त के साथ आज़ादी के मायने बदलते जा रहे हैं। हमारे आज़ादी के परवानों के लिए आज़ादी एक सपना हुआ करती थी, जिसे हासिल करने के लिए उन्होंने हंसते हंसते फांसी के फंदे को गले लगा लिया। ऐसे ही एक वीर की कहानी आज के इस खास वीडियो में हम आपको सुनाने जा रहे हैं, जिनका नाम था करतार सिंह सराभा। करतार सिंह सराभा सिर्फ 19 साल के थे जब अंग्रेजी हुकूमत ने उन्हें आज़ादी की दीवानगी दिखाने के लिए फांसी के फंदे पर लटका दिया था। क्या आप जानते हैं कि भगत सिंह, जिनकी क्रांति के किस्से आज भी युवाओं को प्रेरणा देते हैं, वो भी करतार सिंह सराभा की आज़ादी के कायल थे। भगत सिंह करतार सिंह को अपना गुरु मानते थे। करतार सिंह सराभा ने अपनी छोटी सी उम्र में ही आज़ादी के लिए ऐसे संघर्ष किए जिसने कईयों को आज़ादी की क्रांति में आने के लिए प्रेरित किया। लेकिन पंजाब को छोड़ दें तो देश के बाकी हिस्सों में सराभा के बलिदान के बारे में लोगों को कम ही पता है। इसीलिए चलिए सबसे पहले जानते हैं कि करतार सिंह सराभा का जन्म कहाँ हुआ था और कैसे उन्होंने अपनी छोटी सी उम्र में ही क्रांति लाने की ठान ली थी। करतार सिंह सराभा का जन्म 24 मई 1896 को पंजाब के सराभा गांव में हुआ था। ये जगह लुधियाना जिले में पड़ती है। सराभा का जन्म एक संपन्न पंजाबी परिवार में हुआ था, लेकिन दुर्भाग्यवश बचपन में ही उनके पिता चल बसे। इस घटना के बाद उनके दादा बदन सिंह ने उनकी और उनकी छोटी बहन की परवरिश की। कक्षा नौवीं तक करतार ने लुधियाना में ही पढ़ाई की। इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वो उड़ीसा चले गए अपने चाचा के पास, जो कि वहां पर बतौर वन विभाग अधिकारी कार्यरत थे। हाई स्कूल तक उड़ीसा से पढ़ाई करने के बाद साल 1912 में करतार ने पढ़ाई आगे जारी रखने की सोची और फिर अमेरिका चले गए। लेकिन अमेरिकी धरती पर पैर रखते ही सराभा को एहसास हुआ कि गुलाम देश के नागरिक होने के कारण उन्हें अमेरिका में दूसरे नागरिकों की तुलना में आदर और सम्मान नहीं मिलता था। अमेरिकी अधिकारियों ने जब युवा करतार से ये कहा कि वो एक गुलाम देश के नागरिक हैं, इसलिए उनके सामान की ज़्यादा तलाशी ली जाएगी, तो ये बातें करतार को अंदर तक झकझोर गई। अमेरिका के साथ साथ दूसरे कई देशों में भी भारतीय नागरिकों के साथ दुर्व्यवहार के मामले तेजी से बढ़ने लगे और फिर विदेशों में पढ़ने गए भारतीय युवाओं ने एकजुट होना शुरू कर दिया। पंजाब के करतार ने भी इस गैदरिंग्स में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना शुरू कर दिया। अब तक करतार सिंह सराभा के मन में भारत को आज़ाद करवाने की भावना जन्म ले चुकी थी। करतार सिंह जो अमेरिका की बर्कली यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, उन्होंने इसी यूनिवर्सिटी के Nalanda club of Indian students नाम के एक ग्रुप से नाता जोड़ लिया। फिर 1912 में पोर्टलैंड में भारतीयों के एक सम्मेलन में, जिसमें सोहन सिंह भकना, हरनाम सिंह और लाला हरदयाल जैसे क्रांतिकारियों ने भाग लिया, वहां करतार ने जब लाला हरदयाल के भाषण को सुना तो बहुत प्रभावित हुए।
और उन्होंने भारत की आज़ादी को ही अपना एकमात्र मकसद बना लिया। सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल के साथ करतार सिंह जगह-जगह भाषण देते और नौजवानों को एकजुट होने की अपील करते। लाला हरदयाल, भाई परमानंद और करतार सिंह के प्रयत्नों से अमेरिका में पढ़ने और काम करने गए नौजवान इकट्ठा होने लगे। दूसरी ओर भारत में नौजवान पहले से ही कांग्रेस की नरम नीतियों से खुश नहीं थे। साल 1907 में हुए सूरत अधिवेशन के बाद जब कांग्रेस दो टुकड़ों में बढ़ गई, जिन्हें नरम दल और गरम दल कहा गया, नौजवान क्रांतिकारी इस हक में थे कि हथियारों के बल पर ही आज़ादी हासिल की जाए। नतीजतन 1909 में मदन लाल ढींगरा ने भारत से लंदन जाकर कर्जन, कर्जन वायली की हत्या कर दी। ढींगरा को अंग्रेजों ने फांसी पर चढ़ा दिया, लेकिन इससे विदेशों में रह रहे भारतीयों में क्रांति की ज्वाला और भड़क उठी। फिर इससे जन्म हुआ गदर पार्टी का। साल 1913 में अमेरिका में रहने वाले भारतीयों ने गदर पार्टी की स्थापना की। इस संगठन का एक ही मकसद था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तरह ही भारत में एक नई क्रांति को जन्म देना और देश को आज़ादी दिलाना। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी जोड़ा जाता है कि करतार सिंह सराभा और गदर पार्टी की शुरुआत सावरकर के विचारों से भी प्रभावित थी। सावरकर की किताब वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 में बताया गया है कि किस तरह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद उसी तरह की एक दूसरी क्रांति की जरूरत थी। उस वक्त सावरकर एक क्रांतिकारी थे, लंबे वक्त तक जेल में बिता रहे थे। हालांकि जेल में रहते हुए सावरकर ने कई बार ब्रिटिश हुकूमत से माफी मांगी थी, लेकिन हिंदुत्व की तरफ सावरकर का झुकाव और गांधी की हत्या में नाम आने के बाद सावरकर की प्रतिष्ठा कम हो गई थी। हालांकि बाद में सावरकर को गांधी की हत्या के इल्जाम से बरी कर दिया गया था। करतार सिंह क्या सावरकर के नए रूप से भी प्रभावित होते? इन सवालों के जवाब कहीं, अ, कभी नहीं मिल पाए। साल 1913 में करतार सिंह सराभा ने गदर पार्टी से खुद को जोड़ लिया। ये गदर पार्टी मिड 1913 में बनाई गई थी, जिसे अमृतसर जिले के भाखना गांव के रहने वाले सोहन सिंह ने बनाया था। इस पार्टी में लाला हरदयाल सेक्रेटरी थे और इसकी अखबार के काम में मदद करने लगे करतार सिंह। करतार सिंह ने इसके लिए यूनिवर्सिटी छोड़ दी। गदर नाम के इस अखबार में करतार ने गुरमुखी एडिशन का काम संभाल लिया। इसमें वो देशभक्त की कविताएं और आर्टिकल लिखने लगे। इस अखबार के ऊपरी हिस्से में साफ-साफ लिखा होता था, अंग्रेजी राज के दुश्मन। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के ऊपर दबाव जब बहुत बढ़ गया था, उन्हें कई मोर्चों पर लड़ाइयां लड़नी पड़ रही थी, उसे जर्मनी के साथ युद्ध लड़ना पड़ रहा था। ऐसे में गदर पार्टी के कार्यकर्ताओं का ये मानना था कि भारत में क्रांति का यही सही समय है, क्योंकि कई मोर्चों पर जंग लड़ रहे अंग्रेजों के लिए उस विद्रोह को दबाना मुश्किल हो जाता। इसी लक्ष्य को देखते हुए करतार सिंह सराभा जैसे क्रांतिकारियों की अपील पर 8000 के लगभग भारतीय विदेशों से भारत की ओर चल पड़े। करतार सिंह श्रीलंका के रास्ते भारत पहुंचे और छिपकर क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल हो गए। गदर पार्टी के साथ लोगों को जोड़ने, क्रांति के लिए हथियारों का इंतजाम करने के साथ-साथ उन्होंने बम भी बनाए।
21 फरवरी 1915 का दिन पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ गदर के लिए निर्धारित किया गया, लेकिन किसी ने इसकी सूचना अंग्रेजों तक पहुंचा दी। इसके बाद इस तारीख को बदल दिया गया, पर अंग्रेजों तक हर खबर पहले ही पहुंच जाती। इसके बाद ब्रिटिश हुकूमत ने गदर पार्टी के लोगों को पकड़ना शुरू कर दिया। रास बिहारी बोस भी क्रांति की कोशिशों में लगे थे, लेकिन जब सभी साथी पकड़े जा रहे थे वो किसी तरह से बचकर लाहौर से कलकत्ता जा पहुंचे और वहां से नकली पासपोर्ट बनवाकर जापान चले गए। करतार सिंह को भी उन्होंने अफगानिस्तान भाग, भाग जाने की सलाह दी, लेकिन करतार सिंह नहीं गए और अभियान के लिए काम करते रहे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जिस तरह सैनिकों ने विद्रोह शुरू किया था, उसी तरह से सैनिकों को जागरूक करने के लिए करतार सिंह फौजी छावनियों में जा रहे थे। एक ऐसे ही कोशिश के दौरान उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। करतार सिंह और साथियों पर हत्या, डाका डालने और शासन को उलटने का आरोप लगाया गया। उन पर लाहौर षड्यंत्र के नाम से मुकदमा चलाया गया। उन पर चले मुकदमे के बाद जज ने उन्हें फांसी की सजा सुनाई और कहा कि इतनी सी उम्र में ये लड़का ब्रिटिश साम्राज्य के लिए बहुत बड़ा खतरा है। ना जाने करतार सिंह किस मिट्टी के बने थे। कोर्ट के केस में आखिरी सुनवाई के दिन उन्होंने कहा, मैं चाहता हूं मुझे फांसी की सजा मिले ताकि मैं फिर से भारत में जन्म लूं और जब तक देश आज़ाद नहीं हो जाता तब तक मैं भारत में जन्म लेता रहूं। फांसी की सज़ा मिलने के बाद उन्हें बहुत खुशी हुई थी। एक बार जेल में जब उनके दादा उनसे मिलने पहुंचे और पूछा कि बेटा ये तुमने क्या किया, सभी रिश्तेदार तुम्हें बेवकूफ़ कह रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम्हें क्या कमी थी। इस पर करतार ने जवाब दिया, उनमें से हर कोई किसी न किसी बीमारी से मर गया, लेकिन देश की खातिर मरने का सौभाग्य सिर्फ मुझे मिला है। इसके बाद 16 नवंबर 1915 को करतार सिंह को उनके छह साथियों के साथ फांसी दे दी गई। करतार सिंह जिस क्रांति की आग को सुलगता छोड़ गए थे, उसी की तपिश से भगत सिंह ने ब्रिटिश हुकूमत की जड़ें हिलाकर रख दी। भगत सिंह और उनके साथी अपनी हर सभा में करतार सिंह की तस्वीर को मंच पर रखकर उसे पुष्पांजलि देते थे। ऐसे थे हमारे वीर क्रांतिकारी करतार, जिनके हौसलों ने अंग्रेजी हुकूमत को खतरा महसूस करा दिया था। आज के दौर में भी हमें ऐसे ही वीर जवानों के हौसलों की दरकार है जो देश को सबसे पहले रखे और अपने हितों को बाद में। जय हिंद। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। वीडियो पर आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद।